हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम RekibAfredi है, मेरे चैनल में आप लोगों को फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों सीआईएसएफ की तरफ से न्यू वैकेंसी आया है जो कि कांस्टेबल ट्रेडमैन की वैकेंसी है, लेकिन ये वैकेंसी जो है बहुत दिन पहले ही आ गया था, तो इसके लिए अप्लाई भी चल रहा है। अभी के टाइम पे लास्ट डेट बहुत करीब आ चुका है, आपके पास दो दिन बाकी है। इन दो दिनों के बीच में इस पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है। और दोस्तों इस पोस्ट के लिए ऑल इंडिया मेल और फीमेल कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। बहुत अच्छी पोस्ट है, अगर आप कांस्टेबल ट्रेडमैन में जाना चाहते हो इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये दोस्तों आप देख सकते हो सीआईएसएफ के Official Website है जो कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स का Official Website है। आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर आप एक न्यू कैंडिडेट हो, अगर आपने कभी भी सीआईएसएफ के अंदर किसी भी पोस्ट के लिए अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। अगर आप एक ऑलरेडी आपने जो है रजिस्ट्रेशन करके रखा हुआ है तो डायरेक्ट आप जो है यहाँ पे लॉग इन हो सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पे थोड़ा नीचे देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी के टाइम पे यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कांस्टेबल ट्रेडमैन 2022 के लिए अभी के टाइम पे अप्लाई हो रहा है, हो रहा है कि नहीं मैं वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा, हो सकता है आप लोगों को शक होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कांस्टेबल ट्रेडमैन 2022, तो यहाँ पे आप लोग को आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको यहाँ पे आपको देना होगा। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड देना होगा। देने के बाद दोस्तों नीचे जो कैप्चा आप लोग को दिखाई दे रहा है उसको यहाँ पे देके सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद एक फॉर्म आएगा जिसको आपको फिल करना होगा, जहाँ के आपका जो एजुकेशनल डिटेल्स वगैरह है, आपका पर्सनल मतलब डिटेल्स वगैरह उसको भरना पड़ेगा। भरने के बाद सबमिट जब करोगे अप्लाई कंप्लीट हो जाएगा, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो इसके बारे में डिटेल में इसी वीडियो के अंदर आप लोग को बताऊंगा, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस इसीलिए करना क्योंकि जब भी सेटअप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचा जाएगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन तभी मिल पाएगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे। चलिए इस पोस्ट के बारे में डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं हमारा जो Official Website अब तो दो बन चुका है, एक तो हो गया India first job alert dot com और एक बहुत सिंपल है जो कि RekibAfredi डॉट कॉम। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद थोड़ा नीचे इसका स्क्रॉल करना होगा। आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों इस पोस्ट के लिए अप्लाई का जो लास्ट डेट रखा गया दोस्तों ट्वेंटी दिसंबर दो हज़ार बाईस, यानी कि दोस्तों आज हो गया एटीन दिसंबर, तो आपके पास दो दिन बाकी है। इन दो दिनों के बीच में आप लोग को अप्लाई करना है, लेकिन टेंशन लेने वाली बात नहीं है दोस्तों, आप पांच मिनट में अपने मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हो। तो लिंक जो है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो पोस्ट का नाम क्या है दोस्तों, कांस्टेबल ट्रेडमैन का पोस्ट है। लेकिन दोस्तों ट्रेडमैन के अंदर बहुत सारे अलग अलग पोस्ट होता है, तो क्या क्या पोस्ट है वो भी बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों टोटल जब वैकेंसीज देखने को मिलेगा सेवन हंड्रेड एट्टी सेवन टोटल इसमें आप लोगों को वैकेंसीज देखने को मिलेगा। तो इस पोस्ट के लिए आपको करना होगा ऑनलाइन अप्लाई, जो कि ऑल इंडिया मेल और फीमेल कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। बहुत सिंपल है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप पोस्ट वाइज वैकेंसी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे क्या क्या आपको पोस्ट मिलेगा, कुकमैन का मिलेगा, बार्बर का मिलेगा, टेलर का मिलेगा, यहाँ पे और टेलर बार्बर, यहाँ पे cobbler, sorry cobra cobbler, tailor, barber, washerman हो गया, स्वीपर हो गया, इसके बाद दोस्तों पेंटर हो गया। इस टाइप का पोस्ट आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेल कैंडिडेट जो है वो ऐसे चेक करेगा, फीमेल कैंडिडेट ऐसे चेक करेगा। टोटल पोस्ट ये है, ये हो गया दोस्तों एक्स सर्विसमैन जो कैंडिडेट है उसका पोस्ट इसमें रिजर्वेशन है, ठीक है। तो आप यहाँ पे दोस्तों इस टाइप से चेक करना है, आपके यहाँ पे पोस्ट कितना है दोस्तों, जो कुक में पोस्ट कितना है, मेल का पोस्ट है 247 पोस्ट है, फीमेल के लिए 27 पोस्ट है। इस टाइप से आप लोग को चेक करना है, ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो बैकलॉग कैंडिडेट है उसके लिए भी थोड़ा पोस्ट रिजर्वेशन रखा गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कोबलर एंड बार्बर में रखा गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पे पोस्ट वगैरह देख सकते हो, ठीक है। मेल का पोस्ट है, फीमेल का पोस्ट नहीं है, ठीक है। कोबलर में एंड बार्बर में भी ओनली मेल का ही पोस्ट है, ठीक है इसमें। तो यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हैं, इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए जो एज लिमिट कितना सही है, अगर आपका एज 18 ईयर्स से लेके 23 ईयर्स तक अगर आपका एज है, अगर आप एक जनरल कैंडिडेट हो तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप एक एसटी या एससी कैंडिडेट हो तो आप जो है इस पोस्ट के लिए 28 ईयर्स तक अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर आप एक ओबीसी कैंडिडेट हो तो आप जो है इस पोस्ट के लिए 26 ईयर्स तक आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो सैलरी मिलेगा 21,700 स्टार्टिंग सैलरी होगा बेसिक, एंड दोस्तों 69,100 तक आपका सैलरी मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जब आप अप्लाई करोगे तो आप लोग को कुछ एप्लीकेशन फीस भी देना होगा। अगर आप जनरल हो, ईडब्ल्यूएस हो तो जनरल, ईडब्ल्यूएस एंड दोस्तों जो ओबीसी कैंडिडेट है इनको आप लोग को हंड्रेड रुपीज एप्लीकेशन फीस आपको देना होगा, ठीक है। अगर आप ST, SC and women candidate, आप किसी भी कास्ट का वोमेन कैंडिडेट क्यों ना हो तो आप लोग को कोई भी एप्लीकेशन फीस देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आप लोग के लिए बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हैं इस पोस्ट के लिए जब आप एप्लीकेशन फीस पे करोगे या आप debit card, credit card, net banking, UPI किसी भी थ्रू आप पे कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो आपका क्वालिफिकेशन कितना सही है तो वो मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पे जो आपका क्वालिफिकेशन चाहिए, अगर आप एक टेन पास कैंडिडेट हो, उसी के साथ दोस्तों कुछ पोस्टों के लिए इसमें दोस्तों आईटीआई का सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा, ठीक है। कुछ पोस्टों के लिए आपको आईटीआई का यानी कि इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का जो सर्टिफिकेट होता है वो सही है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को पता होगा कुछ पोस्ट ऐसा हो जैसे कि यहाँ पे प्लम्बर हो गया, पेंटर हो गया, इस टाइप के जो पोस्ट होता है, वेल्डर हो गया, इस टाइप के पोस्ट के लिए आईटीआई करना पड़ता है। तो आईटीआई का सर्टिफिकेट आपको जरूरत पड़ेगा टेन पास विथ आईटीआई। तो कुछ पोस्टों के लिए इसमें आईटीआई वगैरह कुछ भी नहीं चाहिए, जैसे कि कुकमैन हो गया, इस टाइप की कुछ पोस्टों के लिए आपको आईटीआई का सर्टिफिकेट का जरूरत नहीं है। तो इसका जो सिलेक्शन प्रोसीड्यूर है वो किस टाइप से रहने वाला है, तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को पीएसटी होगा यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पीईटी होगा यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। अगर आप ये दोनों कंप्लीट करते हो उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद दोस्तों ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड टेस्ट सबका होगा, जैसे कि अगर आप कुकमैन के लिए अप्लाई करते हो तो आपको खाना बना के दिखाना पड़ेगा, वहां पर टाइम मिलता है। जैसे कि मैंने देखा है कि कुकमैन का बेसिकली क्या होता है, आपको बोला जाता है कि आपको रोटी बनाना आता है, अगर आपको आता है तो आपको बोला जाएगा कि आपको एक मिनट के अंदर आप लोग को रोटी बनाना होगा, बट एक ही रोटी बनाना होगा। तो इस टाइप से कुछ टास्क आपको दिया जाएगा जो कि ट्रेड टेस्ट होगा। तो मतलब पोस्ट वाइज अलग अलग होता है, ठीक है, ट्रेड टेस्ट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये सब अगर आप क्वालिफाइड करते हो उसके बाद आप लोगों को होगा रिटन एग्जामिनेशन।
रिटर्न एग्जामिनेशन अगर आप पास हो जाते हो उसके बाद फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आप लोगों को मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, यानी कि पूरा मेडिकल टेस्ट होगा, उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो फिजिकल टेस्ट वगैरह होगा, पीईटी पीएसटी हो गया, तो पीईटी के अंदर क्या देखा जाता है तो दोस्तों आपका अगर मेल कैंडिडेट हो तो आप लोग का जो रनिंग होगा 1600 मीटर का आपको रनिंग होने वाला है, टाइम मिलेगा सिक्स मिनट आप लोग को थर्टी सेकेंड का आपको टाइम इसमें देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप एक मेल कैंडिडेट हो यानी कि साढ़े छह मिनट का आपको टाइम मिलेगा सोलह मीटर रनिंग करने का। एंड दोस्तों अगर आप एक फीमेल कैंडिडेट हो तो आप लोग को एट मीटर आप लोग को रनिंग करना होगा, जिसमें आपको टाइम मिलेगा फोर मिनट का टाइम आप लोग को देखने को इसको मिल जाएगा, ठीक है। एंड दोस्तों यहाँ पे अगर आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की बात करें दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आप मेल कैंडिडेट हो तो आप लोगों के लिए जो अनरिजर्व हो गया, एससी हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया एंड ओबीसी कैंडिडेट, उसके लिए जो हाइट चाहिए, जनरली जो मेल कैंडिडेट का जो हाइट चाहिए वो 170 सेंटीमीटर आप लोगों को हाइट होना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप चेस्ट की बात करें दोस्तों यहाँ पे 80 होना पड़ेगा नॉर्मल और 5 इंच आपको फैलाना होगा, जो कि आपका 85 आपका चेस्ट होना चाहिए, ठीक है। अगर आप एक फीमेल कैंडिडेट हो तो आप लोगों के लिए जो हाइट चाहिए 157 सेंटीमीटर आपको हाइट होना पड़ेगा, तभी आप इस पोस्ट के लिए जा सकते हो, ये ऑल इंडिया के लिए, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप एक ऑल इंडिया एसटी कैंडिडेट हो तो आप लोगों के लिए जो हाइट चाहिए 162.5 सेंटीमीटर अगर आपका हाइट है, अगर आप एक मेल कैंडिडेट हो तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो उसके बाद दोस्तों इसमें जो सेस चाहिए मेल कैंडिडेट का, एसटी ऑल इंडिया का एसटी का जो मेल कैंडिडेट का सेस कितना चाहिए दोस्तों 76 नॉर्मल एंड 81 होना पड़ेगा एक्सपेंड करने के बाद, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आप एक एसटी हो ऑल इंडिया का और एसटी फीमेल हो तो आप लोगों के लिए हाइट कितना चाहिए दोस्तों 150 सेंटीमीटर आप लोगों को हाइट होना पड़ेगा, ठीक है। एंड दोस्तों अभी कुछ स्टेट को रिजर्वेशन मिलता है, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कौन कौन सा स्टेट को मिलेगा। यहाँ पे आप सिक्किम हो गया, नागालैंड हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, मणिपुर हो गया, त्रिपुरा हो गया, मिजोरम हो गया, मेघालय हो गया, आसाम हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, कश्मीर हो गया, लेह लद्दाख हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गया। यानी कि दोस्तों जो हिल्स एरिया है, हिल्स एरिया को कुछ रिलैक्सेशन मिलता है, तो उसको क्या कितना हाइट चाहिए, मेल कैंडिडेट का हाइट कितना चाहिए 165 अगर आपका हाइट है किसी भी कास्ट का हो नॉर्थ ईस्ट का, तो आपको कितना रिजर्वेशन मिलेगा 165 है, तब भी अप्लाई कर सकते हो। साइज जो है 78 नॉर्मल एंड 5 इंच आपको फैलाना होगा, 80 आपको 3 होना पड़ेगा, ठीक है। एंड दोस्तों नॉर्थ ईस्ट का जो फीमेल कैंडिडेट है उसके लिए जो हाइट चाहिए 155 सेंटीमीटर आपको हाइट होना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे एग्जाम का पैटर्न आप देख सकते हो दोस्तों, एग्जाम जो होगा वो ओएमआर बेस्ड आपका एग्जाम होगा, 100 मार्क रहेगा, 2 आवर का टाइम मिलेगा, यानी कि 2 घंटे का टाइम मिलेगा, 100 क्वेश्चंस रहेगा, जो कि जनरल अवेयरनेस, जनरल नॉलेज, उसके बाद एलिमेंट्री मैथमेटिक्स हो गया, उसके बाद एनालिटिकल एप्टीट्यूड हो गया, इस टाइप का आपको क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। इसमें दोस्तों आपको दो लैंग्वेज में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, इसमें दोस्तों इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेज में इसके आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अप्लाई का थोड़ा बहुत प्रोसीड्यूर यहाँ पे लिखा हुआ है। अप्लाई जो स्टार्ट हो रहा है दोस्तों 21 नवंबर।
21 नवंबर 2022 से इसके लिए अप्लाई हो रहा है दोस्तों, सॉरी 2022 से आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों 21 नवंबर 2022 से अप्लाई स्टार्ट हुआ है। लास्ट डेट जो है 20 दिसंबर 2022। आपके पास अभी दो दिन बाकी है, यानी कि दोस्तों आप पाँच मिनट में इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। लिंक आप लोग को यहाँ पे देखने को मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों। अप्लाई का लिंक ये रहा, नोटिफ ऑफिशियली नोटिफिकेशन का लिंक ये रहा, Official Website का लिंक ये रहा, तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोग को इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उससे पहले दोस्तों अगर आपके पास टेलीग्राम का चैनल है, मतलब टेलीग्राम का ऐप्स है, तो यहाँ पे हमारा टेलीग्राम ऐप्स को ज्वाइन कर सकते हो यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोग को इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि जब भी आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचाया जाएगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन तभी मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे। वीडियो देखने के लिए thank you, जय हिंद।